नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। इस गर्मियों में ना ये ठंडी ठंडे कर्ड राइस खाना ना इतना अच्छा लगता है ना। और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बीट रूट वाले कर्ड राइस। देखिए, बीट को आपने सैलेड के तौर पर एक दो टुकड़े तो हम खा लेते हैं, पर आपको तो पता ही है कि बीट हमारी सेहत के लिए कितना फ़ायदेमंद है। तो क्यों ना इसके कर्ड राइस बनाए, पता भी नहीं चलेगा और आप खा भी लेंगे मज़े से। और इस गर्मियों में ज़्यादा खाने का कुछ मन ना करे ना तो आप ये बढ़िया से कर्ड राइस बनाना। मेरा तो मन बस चले ना तो मैं हमेशा ये बनाऊँ, ये इतने टेस्टी लगते हैं ना। उसके लिए चाहिए आपको एक कुकम्बर और एक बीट, दोनों के ऊपर के छिलके आपको निकाल लेना और मैंने पहले से अच्छे से वॉश कर लिया था इन्हें। और देखिए इस तरह से करने के बाद इन दोनों को आपको ग्रेट कर लेना है, यानी कि कद्दूकस कर लेना है। देखिए मैंने यहाँ पर कुकम्बर लिया है और बीट ली है, दोनों को मैंने अच्छे से कद्दूकस कर लिया और दो बारीक कटी हरी मिर्ची और थोड़े से धनिया के पत्ते चाहिए। उसके बाद यहाँ पर एक बाउल ले लेना है, इसके अंदर आपको डालनी है दही। मैंने यहाँ पर दो कप जितनी दही डाली है। साथ ही साथ अब इसके अंदर हम डालेंगे एक कप चावल, ये पके हुए चावल है, प्लेन राइस जो हम दाल के साथ बनाते हैं। अब इसके अंदर हम डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, ये ग्रेट किए यानी कि कद्दूकस की हुई कुकम्बर और ये बीट, थोड़े से बारीक कटी हरी मिर्ची और धनिया के पत्ते डालकर इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है। मतलब जो आपके घर पे चावल बच गए हैं ना, तो ये रेसिपी बनाने से आपको कोई नहीं रोक सकता। बस इसे आपको देखिए अच्छे से मिक्स करना है। अब इसका और स्वाद बढ़ाने के लिए गैस को ऑन करके एक छोटा सा तड़का पैन रख देना और इसमें आपको डालना है एक चम्मच तेल। जैसे ही तेल गर्म हो जाए तो इसके अंदर एक चौथाई चम्मच राई, इसी के साथ एक चौथाई चम्मच जीरा, चुटकी पर हींग और ना एकदम क्रंच आएगा इससे तो एक चम्मच कच्ची मूंगफली डालना। ये तड़के को थोड़ा सा पका लेना। अब उसके बाद इस तड़के को आपको ये कर्ड राइस के ऊपर डाल देना है और बस हो गए आपके तैयार ये बढ़िया से कर्ड राइस। अच्छे से इसे मिक्स कर लेना। सच बता रही हूँ, ये मतलब इतना कंफर्ट फूड है, इतना टेस्टी है ना, आपको मज़ा ही आ जाएगा, बच्चे हो या बड़े। साथ ही साथ हेल्दी भी है, तो ट्राई करना। और यहाँ तक आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.